उपवास का प्रयोग दो तरीकों से किया जा सकता है। एक तो शारीरिक दृष्टि से, अर्थ चिकित्सा या स्वास्थ्य की दृष्टि से, और दूसरा साधना की दृष्टि से, अर्थ आध्यात्मिकता के क्षेत्र में गति करने के लिए। क्योंकि यहाँ पर हम प्राकृतिक चिकित्सा पद्धति की बात कर रहे हैं तो यहाँ पर हम उपवास को शारीरिक दृष्टि से ही देखेंगे, उसको परिभाषित करेंगे और उसके लाभों का वर्णन करेंगे। दूसरी दृष्टि से, साधना की दृष्टि से उसकी चर्चा हम तब करेंगे जब योग अभ्यास की चर्चा या साधना की चर्चा करेंगे। उपवास का जो मूल लक्ष्य है स्वास्थ्य दृष्टि से, वह यह है कि हम अपने पाचन संस्थान को कुछ समय के लिए आराम दें या विश्राम दें, जो निरंतर ही कार्य करता रहता है। हमने अभी एक बारी भोजन खाया, अब उसका पाचन की पूरी क्रिया लगभग चार से छः घंटे तक चलती है और इतनी देर में फिर हमें दोबारा भूख लग जाती है, फिर हम दूसरा भोजन लेते हैं, फिर उसको पचाने की क्रिया में समय लगता है, फिर भूख लग जाती है, फिर हम भोजन लेते हैं और ये प्रक्रिया निरंतर ही चलते रहती है। अब प्रकृति स्वयं ही मांग करती है या हमारा शरीर स्वयं ही संकेत देता है कि अब शरीर को आराम की, पाचन तंत्र को आराम की आवश्यकता है। जिस प्रकार से जब हम बीमार पड़ते हैं तब बहुत सारे लोगों के शरीर के अंदर भूख कम हो जाती है या बिल्कुल ही समाप्त हो जाती है, क्योंकि उस समय शरीर के अंदर इतनी शक्ति नहीं है कि अब वह भोजन को पचा सके। तो प्रकृति स्वयं ही हमारी भूख को, भूख की इच्छा को, वेग को शांत कर देती है। परंतु कुछ लोग ऐसा बोलते हैं कि ज़बरदस्ती खाओ, यदि आपको भूख नहीं है बीमारी में तब भी खाओ। इससे क्या होगा कि आपके शरीर के अंदर पहले ही ऊर्जा नहीं है भोजन को पचाने के लिए, क्योंकि भूख नहीं लग रही है, और जो ऊर्जा है वो रोग को ठीक करने में लग रही है, रोग से लड़ने में। अब यदि और आप भोजन खाएंगे तो शरीर के पास पहले ही ऊर्जा नहीं है, भोजन के बाद और आपको थकावट होने लगेगी, क्योंकि अब शरीर के अंदर भोजन चले गया तो अब और जगह से शक्ति वापस आकर उस भोजन को तो पचाना ही पचाना है, चाहे कुछ भी हो जाए। तो शरीर जो ऊर्जा लग रही थी भोजन रोग से लड़ने में, अब वो भोजन को पचाने में लग जाती है। परंतु हाँ, यदि तो आपका रोग एक दो तीन दिन का है और उस समय भूख कम हो गई है या ख़त्म हो गई है, तब आपको भोजन रोक देना चाहिए या बिल्कुल संतुलित कर देना चाहिए। परंतु यदि रोग लंबा है, कुछ हफ्तों महीनों चलना है, उस समय भोजन नहीं रोका जाता। भोजन संतुलित मात्रा में जो चिकित्सक आपको निर्देश दे वो भोजन लिया जाता है। परंतु जो सामान्य खांसी हो गई, जुकाम, बदन दर्द, बुखार, इस प्रकार की समस्याएं यदि चल रही हैं तो ऐसे में भोजन आपको रोक देना चाहिए, क्योंकि यह हमारे स्वास्थ्य को प्रदान करने के लिए ही एक अंग है। अब यदि हम अपने आसपास में देखें, जब कोई जीव या जानवर बीमार होता है तो वह सबसे पहले खाना पीना छोड़ देता है। जो हमारे आसपास में पशु हैं, जिस प्रकार से कुत्ता है, बिल्ली है, जो हम आसपास में अपने निरंतर ही देखते हैं और जिनको हम अनुभव करते हैं, ऑब्जर्व करते हैं उनकी गतिविधियों को, तो जब पालतू जीव बीमार हो जाते हैं तो वो सबसे पहले भोजन को त्याग देते हैं, वो कुछ भी नहीं खाते। आप उनके आगे स्वादिष्ट से स्वादिष्ट भोजन रखें, वह उसको भी नहीं खाते, क्योंकि वो प्रकृति के संकेतों को सुन रहे हैं, देख रहे हैं और उसका पालन कर रहे हैं। प्रकृति के और अपने बीच में वह अपनी बुद्धि को नहीं लगा रहे हैं। तो शरीर या प्रकृति ही हमें समय-समय पर ऐसे संकेत देते रहती है, क्योंकि भूख क्यों कम हो जाती है रोग में? शरीर के अंदर अब इतनी ऊर्जा नहीं है कि वह पाचक तत्वों का निर्माण कर सके भोजन को पचाने के लिए, इसीलिए शरीर में भूख कम हो जाती है, जो स्वाभाविक भी है। केवल हमें ज़रूरत है प्रकृति के संकेतों को सुनने की और समझने की। उपवास का अर्थ ये नहीं है कि आप अपने आप को भूखा रखें या ज़बरदस्ती भूख से तड़पाएं। प्राकृतिक चिकित्सा पद्धति के सिद्धांत अनुसार रोगों का कारण शरीर के अंदर विजातीय तत्वों का या द्रवों का एकत्रित हो जाना है। तो जब हम रोगग्रस्त होते हैं उस समय में शरीर की सफाई प्रकृति स्वयं ही करते रहती है। तो कुछ समय के लिए यदि आप भोजन को बंद कर देंगे या ना के बराबर कर देंगे तो शरीर अच्छे तरीके से उसकी शुद्धिकरण की प्रक्रिया हो पाएगी और शरीर का विष शरीर से बाहर निकल जाएगा जो रोगों का कारण बन रहा था। परंतु स्वस्थ होने के बाद भी यदि ज़बरदस्ती आप उपवास में हैं और अपने आप को भूखा रख रहे हैं तो इससे आपके शरीर के अंदर कमज़ोरी और पोषक तत्वों की निरंतर ही कमी होते चले जाएगी और शरीर निर्बल, कमज़ोर और रोगग्रस्त होते चले जाएगा। इसलिए उपवास करने से पहले आपको उपवास की पूरी जानकारी होना आवश्यक है कि उपवास कब आरंभ करना है, कब समाप्त करना है, किस प्रकार से आरंभ करना है और किस प्रकार से धीरे-धीरे उसको समाप्त करना है और उपवास काल में क्या-क्या गतिविधियां आपको करनी चाहिए। ग्रंथों में उपवास के कई प्रकार के नियम और विधियां बताई गई हैं, जिसकी चर्चा आने वाली वीडियोस में हम एक-एक करके विस्तार से करेंगे। उपवास जब भी करें तो चिकित्सक से सलाह लेने के बाद ही उपवास करें। अपनी मर्जी से वीडियो देखकर या कहीं से पढ़कर उपवास ना करें, क्योंकि उपवास जो किए जाते हैं वह आयु, आवश्यकता, आपकी शारीरिक प्रकृति, शारीरिक स्थिति, आवश्यकता आदि सभी चीज़ों को ध्यान में रखकर किए जाते हैं। उपवास कब करना है, कितने दिन का करना है, कैसे समाप्त करना है, वह सब निर्भर करता है आपकी स्थिति के ऊपर। तो एक जैसे नियम हर किसी के ऊपर लागू नहीं होते हैं। अगली वीडियो में हम उपवास के संबंध में और विस्तार से चर्चा करेंगे।